हालो फ्रेंड्स मैं निर्मत गुपता विल्कम तो संतलो क्लासेज आप सभी अपना ध्यान रख रहे हैं लेक्शर्स भी देख रहे हैं पढ़ाई भी करें से लक्षर स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ने वाले हैं इंडस्ट्रिल डिस्प्यूट्स के बारे में बहुत ही इं और कई भाई शॉट्ट्नोट्स में भी आपसे पूछ लिया जाता है तो बहुत ध्यान से समझें स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करेंगे इसके मेनिंग से कि इंड्सट्रिल डिस्प्या होता क्या है इस कहा गया धविडिकम्यॵिट्ष लंगे के बीच में मैनेज्मेंट और हमारे कि भी में प्रॉट्स के बीच कि इस生 ये इस प्रोसस deform होते से यह में पिम्न्प्र and employee क्योंकि कोई भी अगर rules बनाया गया है policy बनाया गया है या कोई भी बात है different different employees के लिए different different employers के लिए हर individual का अपने अपना perspective अलग होता है हर individual अपने level से हर चीज को देखता है या अपने benefit के लिए सोचता है तो कहीं बार जो decisions होते हैं या जो thoughts होते हैं of employer and employee उनके बीच में clashes हो जाते हैं जिसकी वज़े से हमारी organization में company में industrial disputes arise होते हैं ठीक है अब हम बात करेंगे about some causes के किनकी वज़े से कौन से ऐसे factors हैं जिनकी वज़े से इंडूस्य disputes होते हैं like dispute relating to minimum wages के जो minimum wages हैं वो नहीं मिल रही salary and incentives issue जो हमारे employees हैं जो हमारे workers हैं उनको proper salary नहीं मिल रही proper incentives जो उनको मिले चाहिए वो नहीं मिल रहे increment is not up to the performance उनको पता employees से सोच था इस बार तो हमारे increment बहुत अच्छा होगा क्योंकि हमने targets पूर है चिल सचीव करें हैं wastage कम करी है अच्छे productivity हुई है organization के profit increase हुई है लेकिन उनको जो increment हुआ है वो उतना अच्छा नहीं मिला dissatisfaction with the policies of the company के जो company के policies है employees satisfied नहीं है ठीक है या आप कह सकते हैं कि जो उनकी जो भी policies हैं वे बहुत जादा rigid है ठीक है उसकी वज़े से भी बहुत बार industrial disputes होता है या फिर hours of work and interval timings holiday and leave with pay bonus provident fund and graduate इनकी वज़े से यह भी कुछ ऐसे factors हैं जिनकी वज़े से industrial dispute किसी organization में होता है अब हम बात करते हैं about the types of industrial dispute कि दने तरह से industrial disputes हो सकता है सबसे पहला यह mcqs में पुछा जा सकता है तो चार तरह से हमारा होता है four types कौन-कौन से strike, lockout, ticketing and girow अब individually हम सब चारों को separate wise पढ़ेंगे तो ध्यान से समझें यह आप से direct पूरा question अगर 10 number में आ गया तो आप पूरा बताएंगे के meaning फिर उसके causes and then types के बारे में यह direct आप से types भी पूछे जा सकते हैं तो ध्यान से समझें सबसे पहले हम देखते हैं कि strikes basically होती क्या है it is a spontaneous and concentrated withdrawal of labour from production temporarily it is a collective stoppage of work by a group of workers for pursuing their employer to accept certain demands strikes एक बहुत general word है बहुत common सा word है जो हम daily life में भी बहुत बार सुनते हैं कि जब हमारे जो workers हैं जो हमारे लेबर्स हैं वो temporarily अपनी जो production है अपना जो काम है जो daily activities है जब उनसे हट जाते हैं वो काम नहीं करते ठीक है क्या होता है collectively stoppage of work by a group of workers जब collectively सारे जो इतनी भी group of workers हैं और persuade करते हैं ठीक है मजबूर करते हैं जो भी उनके employers हैं higher authorities हैं के वे उनकी जो demand certain demand है उनको accept करें और उनको fulfill करें अब कुछ types of strikes होती हैं कौन-कौन सी सबसे पहली sympathetic strike जो की show sympathy with workers in other industries कि अगर किसी और industry में strike चल रही थी तो हमने उनको support करने के लिए हमने strike करी है sympathy show करने के लिए basically तो वो होती है sympathetic strike second होती है unofficial strike यानि कि strike undertaken without the consent of the union जब हमने अपनी union के consent के बगैर without any prior notice जब हम strike पर बैठ जाएं तो वो unofficial strike कही जाती है next होती है sit down strike workers keys to perform their duties but do not leave the place to work यानि कि जब workers काम के लिए आते हैं पर काम नहीं करते sit down बैठ जाते हैं ठीक इसको generally second इसको pen down strike भी का जाता है जब अपने pen रख दिये उन्होंने अब वे कुछ काम नहीं कर रहे ठीक lightning strike यानि कि out of provocation workers may go on strike without notice और at very short notice यानि कि जब workers बिना किसी notice के या बहुत ही short notice के है ना जब strike पर बैठ जाएं तो उसको का जाता है lightning strike hunger strike to gain sympathy from the public and get noticed by the employer यानि कि जब society से है ना या public से sympathy gain करनी हूँ और चाहते हूँ कि जो भी हमारे employers हैं वे हमें notice करें हमारी बात को सुने हमारी जो demand हैं से fulfill करें workers may decide to forgo food for a special period किसी एक special time period के लिए जब वे अपना खाना पे ना छोड़ देते हैं जिसको हम जनरली हरताल है ना अंशन पर बैठ जाना यह सब कहते हैं तो वह हमारी hunger strike होती है next हमारा होता है lockout, lockout का मतलब होता है it is the counterpart of the strike की एक तरह का counterpart होता है it is a weapon available to the employer to choose down the factory till the workers agree to resume work on the condition laid down by the employer lockout जो है वो एक weapon है जो की हात में है employers के strike तो workers के जात में है कि अपना काम बंद करके बैठ गए lockout में क्या होता है जिस जो हमारे employers है वो हमारी industry को बंद कर देते हैं कि ठीक है अगर आप नहीं काम पर आना चाहते हैं तो हम हम अपने industry को ही बंद कर दे रहे हैं ठीक है जिसकी वज़े से डर की वज़े से जो workers हैं वो वापस काम पर आ जाते हैं तो यह एक तरह का lockout weapon का जाता है in the available to the employers ठीक नेक्स होता है घिराओ it means to surround in this a group of workers initiate collective action aimed at preventing members of the management from entering the office take the persons who are gerard are not allowed to move from a long time sometimes even without food and water कि उसको घर लिया जाता है कि आप जहां है आप वही रहेंगे बस sometimes even without food and water ठीक है next होता है next होता है picketing in this workers often carry display signs banners and placards prevent others from entering the place of work and persuade others to join the strike जिसमें generally क्या होता है कि जो workers होते हैं वो banners लेकर बैठ जाते हैं display signs लेकर बैठ जाते हैं and prevent others from entering the place of work और और लोगों को भी नहीं जाने देते और उनको persuade करते हैं कि वे उनकी strike को join करें यह generally picketing होता है clear है I hope आपको industrial disputes का meaning उसके causes और क्या types of हमारी industrial disputes होते हैं यह clear है कोई भी doubt हो कोई भी query हो additional कुछ भी पूछना हो आप comment section रे mention कर सकते हैं